भीश में पृतिग्या एक बार हस्तिनापुर के महराज पृतीप गंगा के किनारे तपस्या कर रहे थे उनके रूप सौंदर्य से मोहित होकर देवी गंगा उनकी दाहनी जंग पर आकर बैठ गएं। महराज देखकर आश्चर्य में पढ़ गए तब गंगा ने कहा हे राजन मैं जन हूँ रिशी की पुत्री गंगा हूँ और आपसे विवार करने की अविलासा लेकर आपके पास आई हूँ। इस पर महराज पृतीब बोले गंगे तुम मेरी दाहनी जांग पर वैठी हो पतनी को तो बामांगी होना चाहिए दाहनी जांग तो पुत्र का पृतीख है अतह मैं तुम्हें अपनी पुत्र बदू के रूप मैं सुईकार करता हूँ। एह सुनकर गंगा वहाँ से चली गई। अम महराज पृतीब ने पुत्र प्राप्ती के लिए घोर तप करना आरंब कर दिया। उनके तपके फल सरूप उन्हें पुत्र की प्राप्ती हुई जिसका नाम उन्होंने सांतनु रखा। सांतनु के युवा होने पर उसे गंगा के साथ विभाय करने का आदेश दे महराज पृतीब चली गए। पिता के आदेश का पालन करने के लिए सांतनु ने गंगा के पास जाकर उनसे विभाय करने के लिए निवेदन किया। गंगा बोली। राजन मैं आपके साथ विभाय तो कर सकती हूँ किन्तु आपको बचन देना होगा कि आप मेरे किसी भी कारे में हस्तिछेप नहीं करेंगे। सांतनु ने गंगा के कहे अनुसार बचन दे कर उनसे विभाय कर लिया। गंगा की गर्व से महराज सांतनु के आठ पुत्र हुए। जिन मैं से साथ को गंगा ने गंगा नदी में ले जाकर भाय दिया। और अपने दिये हुए बचान में बंदे होने के कारण महराज सांतनु कुछ बोल ना सके जब गंगा का आठवा फुत्र हुआ और भाह से भी नदी में बहाने के लिए ले जाने लगी तो राजा सांतनु से रहा न गया और बे बोले गंगे तुमने मेरे साथ फुत्रों को नदी में बहा दिया किन्तु अपनी पृतिग्या अनुसार मैंने कुछ न कहा अब तुम मेरे इस आठवे फुत्र को भी बहाने जा रही हो मैं तुम से प्रातना करता हूँ किरपा करके इसे नदी में मत बहाओ यह सुनका गंगा ने कहा राजन आपने अपने पृतिग्या भंग कर दी इसलिए अब मैं आपकी पास नहीं रह सकती इतना कहकर गंगा अपने पुत्र के साथ अंतर ध्यान हो गई तत्पष्चात महरास सांतनों ने 36 वर्ष ब्रह्मचार ब्रधान करेके बृतित कर दिये फिर एक दिन उन्होंने गंगा के किनारे जाकर गंगा से कहा गंगे आज मेरी एक्चा इस बालक को देखने की हो रही है जिसे तुम अपने साथ ले गई थी गंगा एक सुन्दा इस्त्री के रूप में उस बालक के साथ प्रकट हो गई और बोली राजन यह आपका पुत्र है तथा इसका नाम देव ब्रध है से ग्रहन करो यह प्राक्रमी होने के साथ बिद्वान भी होगा हस्त बिद्वा में एह पर्शुराम के समान होगा महराज सांतनों अपने पुत्र देव ब्रत को पाकर त्यंत प्रसंद हुए और उसे अपने साथ हस्तिना पुला कर युगराज गोसित कर दिया एक दिन महराज सांतनों यम्ना के तट पर भूम रहे थे कि उन्हें नदी में नाव चलाती हुए एक सुन्दर कन्या दर्श्टिगत हुई उसके अंग-अंगे से सुगंध निकल रही थी महराज ने उस कन्या से पूँचा हे देवी तुम कौन हो कन्या ने बताया महराज मेरा नाम सत्तवती है मैं निसाद कन्या हूँ महराज उसके रूप योवन पर रीज कर ततकाल उसके पिता की पास पहुँचे और सत्तवती की पास साथ अपने विवाय का प्रस्ताव किया इस पर धीवन निसाद बोला राजन मुझे अपनी कन्या का आपके साथ विवाय करने में कोई आपत्ती नहीं है परन्तु आपको मेरी कन्या के गर्व से उत्पन पुत्र को ही अपने राज्य का उत्तराधीकारी बनाना होगा निसात के इन बचनों को सुनकर महराज सांतुन चुपचा फस्तिनापुर लोटाए सत्तवती के वियोग में महराज सांतुन भ्याकुल रहने लगे उनका सरीर दुरवल होने लगा महराज की इस दसा को देखकर देव ब्रत को बड़ी चिंता हुई जब उन्हें मंत्रियों के दौर पिता की इस प्रकार की दसा होने का कारण गया थुगा तो वित तत्काल समस्त मंत्रियों के साथ निसात के घर जा पहुचे और उन्हों निसात से कहा हे निसाद आप सहर्स अपनी पुत्री सत्त पती का विवाय मेरे पिता सांतनों के साथ कर दें मैं आपको बचन देता हूँ कि आपकी पुत्री के गर्वे से जो बालक जनम लेगा भाही राज्य का उत्तर अधिकारी होगा कालांता में मेरी कोई संतान आप ये पुत्री के संतान का अधिकार छीन ना पाए इस कारण मैं पृतिग्या करता हूं कि आजहन में आप वाहित रहूंगा उनकी इस पृतिग्या को सुनका निसाद ने हाज जोर का कहा ए देवबरत आपकी इस पृतिग्या भूत पूर्व है इतना कहर का निसाद ने ततकाल अपनी पृत्ति सत्रवती को देवबरत तथा उनकी मंत्रियों के साथ हस्तिना पूर भेद दिया देवबरत ने अपनी माता सत्यवतिव को लाकर अपनी पिता सांतनु को सौप दिया पिता ने प्रसंद होकर पुत्र से कहा बस तुने पृत्र भक्ति के बसी बूत होकर यासी पृतिग्या किया जैसे कि ना आज तक किसी न किया है और ना भविस्व में करेगा मैं तुझे बर्दान दिता हूँ कि तेरी मित्यू तेरी एक्छा से ही होगी तेरी इस प्रकार की पृतिग्या करने के कारण तु भीस्व में कहलाएगा और तेरी प्रतिग्या भीस्व में पृतिग्या की नाम से सदे उप्रख्यात रहेगी गंगा ने सोहम का परीचाए जहनुरिसी की पुत्री के रूप में दिया जबकि बेहमाला पुत्री थी मैं अच्छी प्रकार से जानती हूँ कि यह पाठा का बस यह समझते होंगी गंगा ने ऐसा क्यों कहा किन्तु यह भी हो सकता है कि कुछ पाठकों को ग्यात ना हूँ कि गंगा जहनुरिसी की पुत्री कैंसे हूँ में जिक ग्यासा को सांत करने के लिए अगली कथा पासकते हैं